मनश्य केवल पांच महाभूत नहीं, पांच पदार्थ नहीं, पांच यानेंद्रियां, पांच करमेंद्रियां, तथा तीन गुण, ऐसी तेज वस्तूओं का मेल भी नहीं, मनश्य को चलने फिरने तता कारे करने हे दू शक्ति की आविश्यक्ता होगी और शक्ति को चेतना कहते हैं तो क्या माधव मनश्य इसकी चेतना है नहीं बार्थ मनश्य की चेतना के साथ उन्तेज वस्तूं के मेल का नाम प्रक्रति चौबिस वस्तूं से बने मनुश्य नामक यंत्र में वास करता है बुरुश अर्थाद परमात्मा का अंश उसे आत्मा कहा गया जब प्रक्रती और बुरुष का मेल होता अर्ताथ जब पर्मात्मा का आंच आत्मा बनकर देह में वास करता तब मनुष्य जीवित होता यह आत्मा क्या है मानुष्य और इससे जानने का क्या उपाए मनुष्य जैसे रत का उप्योग करता है जैसे ही आत्मा शरीर नाम के इस यंत्र का उप्योग करती है शरीर के माध्यम से शरीर के सुख दुख का उप्भोग करती है किम्तु आत्मा शरीर नहीं पार्थ शरीर का नाश किया जा सकता किन्तु आत्मा का नाश नहीं किया जा सकता नैनंग छिंदंती शस्त्राणी नैनंग दहती पावका ना चैनंक लेद यंत्यापो ना शोश्यती मारुता आत्मा ना शस्त्रों से छेदी जा सकती है और ना ही अगनी से जलाई जा सकती है न जल उसे निर्बल कर सकता है और ना ही पवन उसे सुखा सकती आत्मा शरीर में रहते हुए भी अमर न हन्यते हन्यमाने शरीरे बार शरीर की हत्या की जा सकती है किम तु आत्मा की हत्या नहीं की जा सकती आत्मा तो सर्व व्यापी है अचल है स्थेर है सनातन है पुराना वस्त्र त्याग कर जैसे मनुष्य नया वस्त्र धारण करता है वैसे ही आत्मा पुराना शरीर छोड़ कर बार बार नया शरीर धारण करती है परन्तु माधव मैं तो जगत का अनुभाव अपने शरीर के माध्यम से ही करता स्वेम को देहना जानकर मैं आत्मा कैसे जान सकता हूँ स्वेम को आत्मा के रूप में जानना असंभव भी नहीं पाद अंध भी जीते गुंगे भी जीते जिनके पास हाथ पैर नहीं होते वो भी जीते पर्स कि शरीर मनुष्य नहीं जिसकी चेतना चली जाती इसे मूर्चा आजाती है वो भी जीवित रहता इसलिए स्वष्ट है कि मनुष्य का चेतन तत्व वो भी शरीर नहीं इसी प्रकार जो व्यक्ति अपने भीतर खोज करता है मैं इंद्रिया नहीं शरीर नहीं भावनाय नहीं विचार नहीं ज्यान ही मैं नहीं जो ये समझता जाता है वो अन्त में स्वयम को आत्मा के रूप में जान भी लेता है क्या आत्मा का क्या का रहे है मादब जब बर्धम के भाग हुए बुरुष तता प्रक्रती बने तब बुरुष अर्थात प्रमात्मा के अंश ने आत्मा बनकर प्रक्रती की प्रतेक वस्तू में वास किया असात्मा को मुखता अंधकार ने खेर लिया पार उस मो निद्रा से जागरित होकर स्वयम को परमात्मा का अंश जानना ही आत्मा का करतव्वे उद्देश और जीवनतार रहे परन्तु माधव यदि हर आत्मा परमात्मा का अंश है तो क्या उन्नती और अवगती जह हैं परमात्मा कर रहे हैं जिस प्रकार कीचड में पड़ा रत्न चमकता नहीं वैसे प्रकरती के 24 पदार्तों से गिरी आत्मा को विस्मरण हो जाता है कि वो परमात्मा का अंश है अधिक्तर आत्माएं अपनी देह को ही सब कुछ मानती हैं स्वयम देह से भिन हैं ये जान ही नहीं पाती शरीर को जो सुख दुख स्वाद गंध आदी का अनुभव होता है उससे अपना अनुभव मान लेती है और बदलाव का प्रयास ही नहीं करती है जो आत्माएं बदलाफ का प्रेत्न नहीं करती हैं, निरंतर अधर्म करती लेती हैं, उन्हें जागरित करने के लिए दंड देना निवारे हैं, तुम भी ये जान लो पाद, कि तुम शरीर नहीं, केवल एक आत्मा इस रण भूमी में दिखाई देने वाला प्रते क्यों था? वो नहीं जो तुम उन्हें मानते हों, कुछ समय के लिए इन सब ने शरीर में वास किया, इनके शरीर मरेंगे, किन्तु ये सम अमर, वो बुना नया शरीर धारन करेंगे, जब तक स्वैम को शुधात्मा के रूप में जान नहीं लेगे, जब तक अधर्म का त्यास करके, धर्म में जिड़ नहीं होंगे, तब तक ये जन्म लेते और मरते रहेगे, यही ब्रह्म विद्या का प्रथम पाठ है पार, जो जन्मा है, वो अवश्य मरेगे, और जो मरता है, वो अवश्य फिर से जन्म लेगा, इस महाग्यान को सांखे योग कहते हैं, तर्म वरा धर्म क्या है माध्या, जिस मार्ग पर चलकर मनुष्य स्वयम को आत्मा के रूप में देखता है, पर मात्मा के अंश के रूप में स्वयम को जानता है, उस मार्ग को फर्म कते हैं, जब मनुष्य स्वयम को पर मात्मा के अंश के रूप में जान लेता, तब उसे ही अनुपूती होती, कि ये स्रिष्टी ही पर मात्मा है, और ये पर मात्मा ही स्रिष्टी, स्रिष्टी और पर मात्मा में कोई भेद ने, जो मनुष्य ये जान लेता है, वो दूसरे मनुष्य और प्राणियों की और फिर्दय और कटोर नहीं होता, वो ये जानता है, कि जीब कटने से पीडा केवल जीब को नहीं होती, उसकी अनुभूती समगर शरीर को होती वैसे एक मनुष्य को पीडा होती है, तो समगर संसार उस पीडा का अनुभव करता है, जब तक संसार में एक मनुष्य भी पीड़ित है, तब तक वास्तव में किसी का भी सुक सम्पूर नहीं, जानने पर मनुष्य का मन करुणा से भर जाए, उसे धर्म कहते, जब किसी पर तमस गुंड छाया होता, तो वो दूसरों के प्रती कठोर, निर्दई और स्वार्थी हो जाता, अपने माने हुए सुक के लिए, दूसरों को दुख देता, पर मातमा की और ग्रती नहीं हो पाती उसे, अर्थात अधर्म पर मातमा से दूर ले जाने वाले मार्ग का नाम है, अधात अधर्म तो अध्यान का दूसरा नाम तो फिर अध्यनी के प्रति तो दया होनी आवशेक है ना दंड का क्या तात पर हा जब ज्यानतअ मूले जानने को सजना ज्यान पर दृस्टी डालने को भी सजना तब गंड की दया है, उसके प्रतीद की और दूसरों के प्रतीद की प्रतीद की स्रिष्ची की गती सदा ही परमात्मा की और हो, या निवार है, किन्तु कभी-कभी ऐसी स्थिती उत्पन हो जाती हो, कि अज्ञान, मोह और अधर्म बढ़ जाता, संसार से धर्म लुप्ध हो जाने का भय उत्पन हो जाता, संसार से जब धर्म लुप्ध हो जाता, करुणा भी नष्ट हो जाती है और सत्य भी नष्ट हो जाता, आने वाली पीडियों को धर्म प्राप्थ हो सके इसके लिए आज धर्मियों का नाश करके धर्म की पुनह स्थापना करना अनिवार रहे आज भी ऐसी हिस्थिती है पार्थ और धर्म स्थापना का कर्टब वे तुम्हारा इसने निर्मलता का थ्याद कर और इस युध के लिए सज बोजा और इस युध के लिए सज बोजा इमतो मेरे हाथों हत्याएं होंगी मादख मेरे कारण किसी के प्राण जाएंगे तो मेरे अंतर की करुणा का नाश नहीं हो जाएगा और यदि धर्म का आधार करुणा है तो क्या मेरी आत्मा धर्मी नहीं हो जाएगी कर्म का बंधन अवश्य निर्मित होता है किन्तु कारे का बंधन निर्मित नहीं होता पार तुम्हें कर्म और कारे के बीच क्या भेद है ये जानना आवश्य है सभी कर्म कारे इनको सभी कारे कर्मे कर्म उस कारे को खेते हैं जिसके साथ फल्गी आशा चुड़ी पनुष्य जब भी सुख की संपत्ति रशंसा की आशा रखकर कोई कारे करता तो वो उस कारे के फल से बंध जाता जब किसी कर्म को फल की आशा से किया जाए तो उसे सकाम कर्म योग खेते हैं और जब किसी कर्म को बिना किसी फल की आशा से किया जाए तो उसे निशकाम कर्म योग खेते हैं इसी कारण से उसे बार बार जन्म लेना पड़ता है वास्तव में मनुष्य को कोई कर्म नहीं बांधता, उस कर्म से जुड़ी आशाएं उसे बांधती है। वो कैसे माधता है। और उसका पाप तुम्हें बांधेगा। विचार करो, यदि तुम्हें इस युद्ध में ना विजे का मोह और ना पराजय का भय तो इस युद्ध के अंत में तुम्हें सुख प्राप्थ होगा या दुख प्राप्थ होगा। ना सुक माधव और ना ही दुख अर्था तुम्हारा सुक दुख अताशा निराशा आहंकार युद्ध के कारण नहीं है। युद्ध के साथ तुमने जो आशाय बांधी हुई है उसके कारण है। क्या ये सत्य नहीं है पाड़। सुक दुखे समेक रित्वा लाभा लाभो जया जयो ततो युद्धाय युज्यस्व नैवं पाप मवाप्स्यसी। अर्थात सुक दुख को समान मानकर लाभ खानी जय पराजे का विचार किये बिना यदि तुम युद्ध करोगे कौन तै तो तुम बाप के भागी नहीं बनोगे। इसी को कर्म योग कहते हैं जो सांखे का ज्यान प्राप्त कर लेता है वो यह जान लेता है कि वो शरीर नहीं केवल एक आत्मा है। शरीर के भोग और अनुभव तो केवल मृत्यू तक है। अर्थात वास्तविक नहीं, केवल माया है। उसके लिए कर्म योगी बनना सरल हो जाता है। तो क्या संसार का त्याग करके सन्यास लेना उचित नहीं। इसी विचार का परिणाम है कि आज ये युद्ध हो रहा है बार्त। जब सत्वगुण से भरे धर्म को जानने वाले लोग कर्मों का त्याग करते हैं। तब धर्म से भरे लोग भी संसार को छलाते। यदि महमहीम ने संसार का त्याग ना किया होता, तो आज अधर्म इतना बढ़ता ही ने। और तुम्हारे पिता ने यदि सन्यास ना लिया होता, तो आज प्राता युधिश्चर सुख से राज कर रहे होते। और अपनी प्रजा को न्याए और धर्म का ज्यान दे रहे होते। किन्तु धुक्ता एक बात तो यह है पार्त कि सत्व गुण से भरे मनुष्य ही संसार को लाब दे सकते हैं। किन्तु वो ही सन्यास का विचार करते हैं। जैसे जल तो भाब बनकर उड़ जाता है। और कीचड, कीचड वही पड़ा रहता। वैसे सत्व गुणी सज्जन लोग तो संसार का त्याग करते थे। और तमस से भरे अधर्मी लोग संसार में कार्रे करते। इसी कारण से संसार में पाप और अधर्म बढ़ता। किन्तु कर्मयोग इस विचित्र स्थिति से सारे संसार का रक्षन करता। कर्म योगी फलकी आशा का त्याग करता है किन्तु कर्मों का त्याग नहीं करता वो इसी संसार में रहता है सन्यासी की भांती सारे कारे करता है किन्तु उनमें लिप्त नहीं होता कर्म योगी अपनी संतानों से, स्वजनों से अपनी प्रजा से कोई अपेक्षा या आश Chemistry नहीं रखता स्वैंप उसे सन्यास का लाफ होता किन्तो समाज को संसारी की भाती लाफ देता मनुष्य अपनी संतानों के सुख के लिए श्रम करता है मादप मनुष्य अपनी संतानों के लिए जो भी करता है वो व्यपार है या प्रेम पार प्रेम माधब तो फिर अपने कारियों के प्रती फल की एक्षा क्यों पार अविश्चे का लाब तो व्यपार में देखा जाता है प्रेम ने नहीं जो मनुष्य अपनी संतानों का चरित्र निर्मान उचित रूप से करता है संतानों को प्रेम और धर्म के संसकार देता है उसकी संताने भी मनुष्य को प्रेम और सुरक्षा अवश्य देती संतानों के कर्म स्वजनों के भैवार उनके कर्म है पार और जब उनके कर्मों पर हमारा कोई अधिकार नहीं होता तो उनसे आशाएं और अपेक्षाएं रखने का क्या प्रयोज है यदि गहन विचार करोगे पार्थ तो शीगरी ही ये जान लोगे कि जीवन में ऐसा कोई कारे नहीं है जिसके साथ आशाएं और अपेक्षाएं जोड़ना अनिवारे हो जब स्रिष्णी ही परमात्मा है और मनुष्य स्वैम परमात्मा का अंश है तो सारे कारे परमात्मा ही करते मनुष्य स्वैम पुछ नहीं करता यही कर्मयोग का मूल से धान है पार तुमेह भी कर्मयोगी बनकर ये युद करना आवस्ष्च है पार त्रे गुणिया विश्या वेदा निस्त्रे गुणियो भवार जना निर्दवंद्वो नित्यस्त्वस्थो निर्योग, शेम, आत्मवार तीन गुणों का त्याग करके निर गुण बन जाओ पार, इस गुण्ध से मुक्ष हो जाओ सदा सक्व और थार परमात्मा में बुद्धी लगाकर करतव्य का वहन करते रहो कुछ प्राप्त करने की इच्छा और कुछ प्राप्त किये होए का रक्षन करने का विचार त्याग दो पार और अपनी आत्मा को स्वतंत्र कर मरन रहे पार कर्मन्य वा अधिकार अस्ते मा फलेशू कदाचना मा कर्म फल हे तुर्भू मा थे संगोस्त्व कर्मणी तुम्हारा अधिकार तो केवल कर्म करने का है फल तो ईश्वर के हाथ में इसलिए ना कर्म से भागना उचित है और ना ही कर्म के फल की आशा रखना उचित है तो फल का त्याग करते परन तु कर्म का त्याग ना करे ऐसे कर्म योगी को कैसे जाना जा सकता है माधा विश्याविनी वर्तन ते निरहा रस्य देहिना रसवर्जम रसो प्यस्याए परम द्रिश्टवा निव वर्तते कि नवर्पर्वา स्वाद से चूपने के लिए भोजन का ही त्याग कर देता है बास्तर हमे उसके मन्से स्वाद की लाल्चा कभी जाती ही ने ईसे औहर हानी होती एक तो और निर्बल हो जाता इस इसके और परमात्मा को कुछ श्क vehicles क्रीचितन निवारे उसे वो नहीं कर पाता ऑधर दूसरा सदा ही उसका मन स्वाद की लाल्चा से भरा रहता इसलिए भोजन का ट्याग करने से उत्तम है स्वाद की लाल्चा का ही त्याग कर दिया जाए कर्मयोगी अपने मन की सारी लाल्चाओं को खीच लेता है जीवन को कर्तव बेमान कर कारे अवश्य करता हैं, इन्तु उन कारें से जुड़ता नहीं, और बाद, जो विक्ति अपने कारें से आशाएं और इक्षा नहीं रखता, उसी के कारे पून होते हैं, एक असफलता से दुखी होकर जिसका मन डोलता नहीं, एक सफलता से आनन्दित होकर जो स्वयम को स्तर्व श्रेष्ट नहीं मानता, ऐसे ही विक्ति को कर्म योगी कहते हैं, और ऐसा विक्ति जीवन में बार बार सफल होता है, प्यायतो विश्यान पुन्सः, संगस तेशु पजायते, संगात संजायते कामा, कामात द्रोधो भिजायते, द्रोधात भवती सम्मोह, सम्मोहात स्मृती विभ्ध्रम, स्मृती प्रिंशात वुद्धी नाशो, वुद्धी नाशात प्रणश्यती, प्लकी आशा से कामना प्रकट होती है और कामना का तो स्वभाव है असंतुष्ट रहना असंतोष से प्रोध उत्पन होता है और प्रोध से मुह जनता है मुह के कारण व्यक्ती आचार और वैवार का ज्यान ही भूल जाता है ज्यान के जाने से बुद्धी चली जाती अनुचित प्रकार के कारे होने लगते और समाज ऐसे व्यक्ती का शक्त्रू बन जाता और रंध में ऐसे मनुष्चिक पूर्ण सा पतन हो जाता जैसे भ्राता दुर्योधन उनके सेनापती महामहीम उनके ही शत्रू है और तुम्हें विजे का अशिरबात दिया पार्त कर्म योग प्रम विद्या का दूसरा चरण है प्रमात्मा में अपनी बुद्धी स्थिर करो स्वेम को आत्मा जालो मिथ्या बंधनों से मुक्त हो जाओ और फल की आशा का त्याग करके केवल कर्म करते रहे अपनी बुद्धी को प्रमात्मा में स्थिर करके कर्म योगी बनने का च्या मार्क है मार्त पार्त सांखे योग के कारण मनुष्य परमात्मा का निरंतर स्मरण करता है ता परमात्मा का स्मरण करने से मनुष्य के हृदे में समर्पन का भाव उत्पन होता है और उस भाव को भक्ति कहते परमात्मा के दर्शन होते और जिसे परमात्मा के दर्शन हो जाते वही वास्तव में कर्प्योगी बन जाता जन्मों के फेरों से छूट कर मोक्ष को प्राप्थ कर लेता सभी आत्माओं का अंतिम लक्ष वही और धर्म का अंतिम चरण भी वही किन्दु में परमात्मा के दर्शन के बिना समर्पन किस प्रकार कर सकता हुमार परमात्मा के दर्शन करने हे तू अपनी आँखों पर बंधे लालसा अहंकार प्रोध और पूर्वा ग्रह की पटियों को उतारना होता है अंधेरे कक्ष में बैठा मनुष्य यदि कहे कि उसे सूरे के दर्शन करने हैं तो उससे क्या कहोगे यही कहोगे न कि कक्ष से बहार आ जाए और आकाश के नीचे खड़ा हो जाए सूरे तो सदे वो पस्थित है वैसे ही पार यह स्रिष्टी ही परमात्मा है परमात्मा ही सब कुछ है परमात्मा के सिवा कुछ भी नहीं है जो अपनी आत्मा के धर्शन कर लेता है वो परमात्मा के धर्शन कर लेता है जैसे नमक के एक कंड का स्वाद समग्र सागर के स्वाद से भिन नहीं होता जैसे अपनी आत्मा के धर्शन परमात्मा के धर्शन से भिन नहीं होता जैसे परमात्मा के धर्शन कर लेता है मैं परमात्मा जैसे तुम भी परमात्मा के वल तुम अभी जागरत नहीं होए हो और मैंने ये जान दिया परमात्मा के परतिसमर्पण इश्वर के प्रतिसमरपण क्यों नहीं है अवश्य मेरे प्रतिसमरपण ही परमात्मा के प्रतिसमरपण सर्व फर्मान परित्यचे मामेग शर्णम ब्रच सारी जगत्ता त्याग करके मेरी शरण में आजाओ पार मैं ही संसार हूँ मैं संसार का प्रतिक कण हूँ मैं ही सूर्य हूँ और मैं ही जंद्र हूँ मैं ही नक्षत्र हूँ और मैं ही सभी ग्रह हूँ मैं सूरे से भी अधिक पुरातन और किसी व्रिक्ष पर खिली कली से भी नया हूँ मैं ही सारे मनुश्य हूँ मैं ही स्वर्ग और नर्ग को धारण करने वानी शक्ती हूँ मैं ही धुर्योधन हूँ और मैं ही अर्जुन भी वो किसे संभव है मादा आपका जन्म तो वो तो ने अपने जीवन काल में बेखा है आपकी माता अभी भी जीवे थे जिनके गर्ब से अपने जन्म लिया आप पुरातन और अभिनाशी कैसे हो सकते हैं तुम शरीर देख रहें और मैं आत्मा की बात कर रहां मेरे अनेक जन हुए है पार मैंने अनेको अफदार धारन किये कई शरीर बने है मेरे और इसी मिट्टी में मिले और आगे भी मैं बार बार चन लूँगा यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर भवति भारता अभ्यूत्थानम धर्मस्य तदात्मानम शुजामय परित्रणाय साधूनाम विनाशाय चदुश्कृताम धर्मसंत्थापनार्थाय संभवामी युगे युगे जब जब धर्म को हानी होती है जब जब धर्म को हानी होती है में व्रिधी होती है तब-थब सत्पुर्शों के उधार के लिए अधर्मियों के विनाश के लिए और धर्म की पुनहस्थापना के लिए मैं ही जन्व लेता हूँ ये प्रतेग युग में होता आया है और आगे भी ऐसा ही होगा मैं ही अविनाशी परमात्मा हूँ मैं ही मत्से भी था हूँ और मैं ही वामन अफ़तार भी हूँ मैं ही परशुराम हूँ और मैं ही राम चंद्र भी था मैं ही भ्रम्मा विष्णु और महेश हूँ और मैं ही सरस्वती, काली और लक्ष्मी भी मैं ना पुरुष हूँ, ना स्त्री हूँ और ना ही न पुन्सा मैं ना शरीर हूँ, ना शरीर के यंग हूँ मैं ग्यान, स्रिष्टी हूँ जेतन्य और परग्धम मैं सब कुछ हूँ और मैं कुछ भी नहीं ऐसा प्रतेक यूब में हुआ है और आगे भी ऐसा ही होता रहेगा मैं कुछ भी नहीं हूँ और मैं सब कुछ नहीं हूँ ऐसा प्रतेक यूग में हुआ है और आगे भी ऐसा ही होता रहेगा तुम आत्मग्यान प्राप्त करोगे पार्त स्वैम को मुझ से जुड़ा ही पाओगी तब तुम भी मेरी ही भाती स्वैम को परमात्मा के रूप में देखोगे किन तु उस पत को प्राप करने ही तू मेरे प्रती संपून समर्पण अनिवार है समर्पण क्या जमादा समर्पण मन की ऐसी स्थि का नाम जब मनुष्य अपने सारे संकल्पों का त्याग कर देता स्वैम से किसी ब्रकार के निर्ने अत्वा प्रण भी नहीं लेता जिस प्रकार के कारे उसे दिये जाते हैं उसी प्रकार के कारे करता है वास्तव में समर्पण का अर्थ होता है अपने आप, अपने मन को बुद्धी को, ज्यान को, इक्छा को आशा को, अपनी भावनाव को अपना सब कुछ, इसी को अर्पण कर देना और ऐसे समर्पण को भक्ती कहते हैं अपनी का समर्पण पती के ओर होता है एक योद्धा का समर्पण सेनपती के ओर होता है एक शिष्य के हृदे में गुरु भक्ती होती है क्या ये सारी भक्तियां एक समान क्या सब को इश्वर की प्राप्ती होती है नहीं पार मनुष्य जिसके प्रती समर्पण होता है उसी के रूप में ड्हलने लगता है उसके मन में कोई संदे कोई प्रश्न जन नहीं लेता इसी दुष्ट के प्रती समर्पण उस मनुष्य के कारें को दूशित कर देता है अंग राज करने धर्म को जानते हुए भी यूद सभा में पांचाली को अब शक्त कहे थे पांच पांच पुर्षों के जाद संबंध रखती है पैश्या होती है जिस्त्रियां उसका कारण था अंग राज का भ्राता दुर्योधन के प्रती समर्पड किस युद में उन्हें जो दंड मिलेगा वो किसी जन्म या जाती के लिए ने अथ्वा एक दुष्ट के प्रती समर्पड के लिए उन्हें दंड मिलेगा कि इसलिए हे धनंजय समर्पड उत्तम के प्रती होना आविश्यक उसी से मनुष्य उत्तम बनता लोहे की माला से अपराधी बांधा जाता है पीतल की माला से मंदिर के दीपक को बांधा जाता है और सोनी की माला को अभूशन बनाकर गले में धारण किया जाता है पती भक्ती स्वामी भक्ती मित्र भक्ती ऐसी अनेक भक्तियां होती हैं पार्थ किन्तु सबसे श्रेष्ट भक्ती तो पर मात्मा की भक्ती होती किन्तु पर मात्मा की भक्ती का सांख्य अत्वा कर्म योग से क्या संबन्द सांख्य योग के कारण मनुष्य स्वैम को आत्मा के रूप में जानता है कर्म योग से वो जीवन के बंधनों से छूट जाता है और भक्ती के कारण मनुष्य को पर मात्मा के वास्तविक रूप का ज्यान होता है पर मात्मा के ज्यान से मनुष्य जनम मरं के फेरों से छूट कर सचिदानन स्वरूप को प्राप्त कर लेता पर्मात्मा में समाकर स्वैम पर्मात्मा हो जाता जैसे जल्की छोटी सी बून जब सागर में मिलती है तो स्वैम सागर बन जाती अर्थाद इस शरीर का कोई महत्म ही नहीं है मादब अवश्य महत्व है पार्थ शरीर के माध्यम से ही मनुष्य को पर्मात्मा का साक्षात्कार होता वृद्धि और नए जन्द के बीच के समेम आत्मा के ज्यान में वृद्धि नहीं हो पाती इस जन्द में प्राप, अनुभव, व्यान, विचार और अभ्यास को लेकर आत्मा नया शरीर धारण करती है आत्मा की प्रगती और अधुगती शरीर में रहकर ही संभव है प्रणतु माधव, यहां उपस्तिफ व्यक्तियों का वद्ध करके क्या हम उनके उद्धार की संभावना को नश्म नहीं कर देंगे? तुम्हारे शत्रो धर्म की मर्यादा को तोड़ चुके हैं बार्द अधर्म ही उनका स्वभाव बन गया है उनका उद्धार अब संभव है अपराधी को एक सीमा तक ही उद्धार का अफसर दिया जा सकता है मैने शिशुपाल के नियानवे अपराधों को प्षमा किया था किन्तु सो अपराधों के पश्चाद उते डंड देना अविशक था कि राधी को यदी अपराध करने दिया जाए तो उसका अधिक से अधिक पतन होता है उसे अधर्म से रोकने में ही करुणा है धनंजे यह आत्माएं मरेंगी रही अधर्म से दूर्शित शरीर का त्याग करके नया शरीर धारण करेंगी और उस शरीर में उनकी प्रगती की संभावना अधिक होगी इस विचार से यदी तुम युद्ध करोगे तो वो उचित है मनुष्य का शरीर उसकी संपत्ती भी है और मरियाधा भी धर्म के मार्ग पर प्रवास करने वाला मनुष्य अपने शरीर को शुद्ध करता है और उसके माध्यम से आत्मा का साखशाद करता है इसी को शेत्र शेत्रग्य संबंध कहा गया है मैं इसका तात्पर्य नहीं जान पाया माधव जब मनुष्य ये जान लेता है कि उसका शरीर एक भूमी का टुकड़ा है अर्थाद शेत्र है और वो शरीर में रहने वाला उस शरीर को समझने वाला अर्थाद शेत्रग्य है तब वो शरीर के माध्यम से अपनी प्रगती साथ पाता है आत्मा शरीर में रहकर तीन गुणों का समतोलन करती तमस को घटाकर सत्व को बढ़ाने का उपाय करती और इश्वर की भक्ति करके परमात्मा के साथ एक हो जाती